आखिर बेगू सराय जिले में अपराद थमने का नाम ले किमिरा है बेगू सराय जिला अपराधियों का अड़ा बनते जा रहा है और पूरा ठीकरा सरकार के उपर कल बिहार बिधान सभा में विपक्ष के नेता बिजय सिनहा ने फोड़ा है और कहा है कि बेगू सराय के कप्त यानि कि SSP को जिले में रहने का कोई नैतिक अधिकार नहीं है और वास्तों में बेगू सराय में ही तमाम घटनाएं घट रही है आखिर क्यों इसका जवाब तो निस्तित तौर पर पुलिस कप्तान को देना चाहिए सुनाते हैं क्या कुछ कहा है बीजय सिन्हा नहीं उस समय कप्तान यहीं थे और आज भी कप्तान यहीं है इसकी उचस्तरिये जाच कराए और ऐसे भरष्ट परसासन जिनसे नहीं समलता जिला उनको हटाना चाहिए एक परभारी मंत्री थे यहां थे अदित कुमार और उस समय हम यहां कहा था कि इसे बरष्ट लोगों को आप बेगुस राजेशे जिले में जो संबेदन सिल है और दोगिक बियार के और दोगिक राजधानी के रूप में जाना जाता है और यहां अच्छे परसासक की मंदार परसासक की जरूरत है लेकिन यह सरकार आखिर क्यों बेगुस राज को डिस्टर्ब करने के लिए आईसे लोगों की जामात को बैका रही है आज बास्तु बिहार के अंदर तीन घरों में डकैती रतन मंदिर जेवलर्स में दिन दहारे डकैती होता है अधा घंटा दो दो ताना अगल बगल ये परसासन की अकर्मनेता साप जलका रही है गंदारी की मांग डॉक्टर से हो कुछ बात तो बाहर आती है कुछ बात अंदर ही रह जाती है तो कहें ने कहें जंगल राज का जो पुरोधा था अप रादियों का गैंग उसके अनुकूल वाता बरन लग रहा है और ये खूल करके गुन्डला राज में तब्दिल कर रहा है आज लगभग एक दरजन रेप की घटनाएं वेगु सराई जिले के अंदर घटित हुआ है दो गैंग रेप भी हुआ है और इसके बाद भी यहां का परसासन अपनी जिम्मवारी को सही धंग से निभा नहीं पा रहा है इसकी समिच्छा सरकार को करनी चाहिए सुना आपने बीजे सीना ने क्या कहा कि बेगु सराय के पुलिस कप्तान को जिले में रहने का नैतिक अधिकार नहीं है उनको जिले से चले जाना चाहिए अपना तबादला करा करें अब देखना है कि ऐसे कटाच सुनकर क्या बेगु सराय जिला के कप्तान अपनी कारिसाली में सुधार करते हैं नहीं इस पर भी नजर रहेगी आप बने रही है हमारे साथ